तो स्वागत है आप सभी का Gyapan academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। सो फाइनली आज के इस वीडियो में हम लोग क्लास 12 के उर्दू का चैप्टर नंबर 9 कंप्लीट करने वाले हैं, जिसका नाम सुनकर आप लोगों को बहुत ज़्यादा खुशी होगी। देखिए, चैप्टर का नाम है Bhule bisre geet. आप लोग समझते हैं Bhule bisre geet का मतलब क्या होता है? Bhule bisre geet यानी कि वैसे गीत, वैसे गाने जिसको लोग भूल चुके हैं, यानी कि पुराने पुराने फिल्मों के गाने। ठीक है, पहले रेडियो पर Bhule bisre geet नाम का प्रोग्राम आया करता था, यानी कि प्रोग्राम चलता था और उसी पर Bhule bisre geet मतलब यानी कि पुराने पुराने फिल्मों के गाने सुनाए जाते थे, वैसे गीत सुनाए जाते थे जो लोग भूल चुके हैं, जिस गीत को लोग भूल चुके हैं, पुराने पुराने गाने सुनाए जाते थे, गीत सुनाए जाते थे। ठीक है ना, उसी पर बेस्ड ये आप यूँ कह सकते हैं कहानी है। जिस तरह लोग नए गाने को सुनना पसंद करते हैं, पुराने गानों को भूल जाते हैं, उसी तरीके से इंसान की ज़िंदगी में होता है। यानी कि जब इंसान नया होता है, नौजवान होता है और वो किसी पोस्ट पर काम कर रहा होता है, पैसा कमा रहा होता है और उससे लोगों को फ़ायदा होता है, ठीक है ना, कोई काम निकलवाना होता है तो लोग उससे बातें करते हैं, रिस्पेक्ट करते हैं। लेकिन जैसे ही काम निकल जाता है और जब इंसान की उम्र ढलने लगती है और वो किसी पोस्ट पर रहने के लायक नहीं रह जाता है, यानी कि वो बूढ़ा होने लगता है, तब उसकी रिस्पेक्ट धीरे धीरे घटने लगती है और लोग उन्हें भूल भी जाते हैं कि वो किसी लायक थे। ठीक है, यानी कि रिस्पेक्ट देना भूल जाते हैं, यहाँ तक कि सलाम अदाब वगैरह भी नहीं होता है। तो कुछ इसी तरीके की कहानी है इसमें। पूरी कहानी एकदम ज़बरदस्त है, मैं आप लोगों को बताऊंगी। लेकिन इस कहानी के जो लिखने वाले हैं, यानी कि इस अफसाना की जो अफसाना निगार है, उनके बारे में जानिए। इस अफसाना के जो अफसाना निगार हैं उनका नाम है Shafi jawed. क्या नाम है? Shafi jawed. तो क्वेश्चन पूछा जा सकता है आप लोगों के एग्जाम में कि Bhule bisre geet afsana के अफसाना निगार कौन है। ऑप्शन में दिया रहेगा Shafi jawed, धीरे से टिक कीजिएगा। तो राइटर का नाम यानी कि मुसन्निफ़ का नाम तो हमें पता चल गया। अब चलिए Shafi jawed के बारे में जितना भी डिटेल्स दिया गया है, ज़्यादा कुछ डिटेल्स लंबा चौड़ा नहीं दिया गया है, थोड़ा बहुत दिया गया है जो कि मैं बोर्ड पर लिखी दी हूँ। देखिए 3 लाइन का है और उसके बाद से इनके बारे में थोड़ा डिटेल्स जानकर और फिर मैं ये कहानी आप लोगों को बताऊंगी। ठीक है, तो स्टार्टिंग में ही आप लोग वीडियो को लाइक कर दीजिए और जितना ज़्यादा हो सके शेयर कर दीजिए। चैनल पर अगर आप लोग नए नए आए हुए हैं, हमारे वीडियोस को पहली बार देख रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ऑन करना है ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो तो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। चलिए आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और Shafi jawed के बारे में सबसे पहले समझ लेते हैं। जो राइटर है यानी कि मुसन्निफ़ Shafi jawed, इनकी पैदाइश हुई थी 4 जनवरी 1935 ईस्वी को मुजफ्फरपुर में। इनका आबाई वतन गया था, यानी कि गया के ये मूल निवासी थे। ठीक है, और इनकी भले ही पैदाइश हुई थी 4 जनवरी 1935 ईस्वी को मुजफ्फरपुर में। और इनका रियल नेम याद रखना है सैयद मोहम्मद शफ़ीउद्दीन। क्वेश्चन पूछा जा चुका है, ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है। ठीक है ना। और इनके ख़ानदान में जितने भी लोग थे सभी लोग पढ़े लिखे थे, ठीक है ना, तालीम याफ्ता थे। और ये भी जो है ना एमए तक पढ़ाई किए थे, एमए समाजियात सब्जेक्ट से किए थे, यानी कि समाजियात में इन्होंने एमए किया था, एमए कंप्लीट किए थे। ठीक है, उसके बाद से ये अलग अलग पोस्ट पर, अलग अलग ओहदे पर ये नौकरी भी किए थे, जैसे कि डायरेक्टर प्रेस सेक्रेटरी, एडमिनिस्ट्रेटर, यानी कि बिहार जो सरकार है, बिहार गवर्नमेंट, वहाँ पर आप यूँ कह सकते हैं डायरेक्टर, प्रेस सेक्रेटरी, एडमिनिस्ट्रेटर, अलग अलग विभाग में ये सभी अलग अलग पोस्ट पर ये नौकरी भी किए थे, यानी कि मुलाजमत किए थे। और Shafi jawed के पहले अफसाने का नाम याद रखिएगा, पहला कहानी यानी कि पहला अफसाना का नाम है आर्ट और तंबाकू, और इसको शाये किया गया था दरभंगा के माहनामा उफ़क़ से, ठीक है। यानी कि दरभंगा का जो मंथली मैगजीन था उफ़क़ नाम था, तो उसी के ज़रिए जो है ना ये इनका पहला अफसाना आर्ट और तंबाकू को शाये यानी कि प्रकाशित किया गया था। कब? तो 1953 में, ठीक है। उसके बाद से इन्होंने मिनी कहानी भी लिखी थी, यानी कि छोटी छोटी कहानियाँ, और नज़में भी लिखे थे ये, यानी कि कविताएं भी लिखे थे, ठीक है। कुछ अफसानवी मजमुए के नाम भी आप लोगों के बुक में दिया गया है, जैसे कि दायरे से बाहर, ये 1979 में शाये हुआ था, यानी कि प्रकाशित हुआ था। खुली जो आँख, ये भी कहानी की किताब का नाम है, जो कि 1982 में प्रकाशित हुआ था। तारीफ़ उस खुदा की, ये भी कहानी का किताब है जो कि 1984 में शाये हुआ था। वक्त के असीर, ये भी 1991 में शाये हुआ था। और रात शहर और मैं, ये भी क्या है, कहानी का किताब है जो कि 2004 में ये प्रकाशित हुआ था, यानी कि शाये हुआ था, ठीक है। तो ये सभी कहानी की किताब थे जो कि Shafi jawed द्वारा लिखे गए थे। बस इतना ही डिटेल्स दिया गया है यहाँ पर। फाइनली Shafi jawed के बारे में सारा डिटेल्स कंप्लीट होता है। अब चलिए मैं आप लोगों को पूरी कहानी बताती हूँ, शॉर्ट कट में ही बताऊंगी, लेकिन हर एक पॉइंट को कवर करते हुए, एक भी पॉइंट छूटेगा नहीं और चैप्टर भी कंप्लीट हो जाएगा। कम समय में ज़्यादा नॉलेज गेन करना है ना, तो कम समय में पूरा चैप्टर कंप्लीट हो जाने वाला है। तो देखिए, जैसा कि मैं आप लोगों को बताई कि जिस तरह इंसान नए नए गाने को सुनना पसंद करता है, नए नए गीत को सुनना पसंद करता है, पुराने गाने को लोग भूल जाया करते हैं, सुनना पसंद नहीं करते हैं, उसी तरीके से इंसान की ज़िंदगी में होता है। इंसान जब किसी चीज़ के लायक होता है, किसी ओहदे यानी कि किसी पोस्ट पर होता है और उससे लोगों को काम निकलवाना होता है, तो लोग उससे प्यारी प्यारी मीठी मीठी बातें करते हैं, उसका रिस्पेक्ट करते हैं, ठीक है ना। जिस तरीके से हो सके खुश रहने की कोशिश करते हैं, सलाम आदाब खूब होता है और रिस्पेक्ट दिया जाता है उस इंसान को। लेकिन जब वही इंसान धीरे धीरे पुराना होने लगता है, यानी कि धीरे धीरे जब वो बूढ़ा होने लगता है, या फिर जब वो किसी चीज़ के लायक नहीं रहता, किसी पोस्ट पर नहीं रहता, ठीक है, और उससे किसी दूसरे इंसान को यानी कि उससे लोगों को काम नहीं रहता है, काम कोई निकलवाना मतलब लोगों को उससे कोई फ़ायदा नहीं रहता है, तब वही लोग उसको पूछते भी नहीं हैं, यानी कि वो जो रिस्पेक्ट पहले बनी हुई थी वो रिस्पेक्ट ख़त्म हो जाती है। लोग यहाँ तक कि सलाम अदाब करना भी छोड़ देते हैं, ठीक है ना। तो इसी पर बेस्ड ये कहानी है। इस कहानी यानी कि Bhule bisre geet नाम के इस अफसाने के जो मेन कैरेक्टर है यानी कि मरकज़ी किरदार, वो है सैयद अजीज़ अहमद। सैयद अजीज़ अहमद डायरेक्टर जनरल के पोस्ट पर ये नौकरी कर रहे होते हैं और डायरेक्टर जनरल ये थे तो बहुत जितने भी लोग थे सभी लोग इनको रिस्पेक्ट दिया करते थे, क्योंकि लोगों को इनसे काम निकलवाना था, ठीक है, क्योंकि एक ओहदे पर थे, पोस्ट पर थे, डायरेक्टर जनरल के पोस्ट पर। तो डायरेक्टर जनरल सैयद अजीज़ अहमद जो थे इनको बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट मिल रहा था, ठीक है ना। लोग सलाम आदाब करते थे, अपने घर पर बुलाते थे, रिस्पेक्ट दिया करते थे, खिलाते थे पिलाते थे, ठीक है, क्योंकि लोगों को इनसे काम निकलवाना था, ठीक है, फ़ायदा था लोगों का इनसे।
लेकिन हुआ क्या, जब director general Syed Aziz Ahmad director general के पोस्ट से रिटायर हो गए, ठीक है, मतलब ये इन पोस्ट से हट चुके, तब इनकी जो रिस्पेक्ट है ना वो थोड़ी सी कम हो गई, यानी कि अब इनसे तो लोगों को काम नहीं रहा, ठीक है, तो इस वजह से रिस्पेक्ट में थोड़ी कमी आ गई। और इसी तरह देखते देखते 10 साल बीत गया और 10 सालों में सैयद अजीज़ अहमद को तो लोग भूल ही गए कि ये कभी डायरेक्टर जनरल हुआ करते थे। अब ये कहीं जाते थे तो इनको वो रिस्पेक्ट नहीं मिलती थी जो पहले मिला करती थी, ठीक है। अब इनको लोग सलाम आदाब भी नहीं करते थे, मतलब पूरी तरीके से भूल गए थे, क्योंकि लोगों को इनसे कोई काम ही नहीं था, कोई फ़ायदा ही नहीं था, ठीक है। इस वजह से पूरी तरीके से लोग इनको भूल चुके थे। और एक और कारण था भूलने का, सैयद अजीज़ अहमद के पास जो फोर व्हीलर था, यानी कि चार चक्के वाली गाड़ी, इसको भी ये बेच दिए थे, इसी वजह से लोगों से मिलना मिलाना कम हो गया था, ठीक है। ये हराम का पैसा कमाने वालों में से नहीं थे, हलाल का पैसा कमाने वालों में से थे। मतलब कि ये जितना मेहनत करते थे उस हिसाब से इनको जो भी इनकम आता था उससे अपनी खर्चा यानी कि रोज़ी रोटी वगैरह चलाया करते थे, ठीक है। तो ये अपना गाड़ी भी बेच दिए थे, जिसकी वजह से लोगों से मिलना जुलना भी बंद हो गया। और उसके बाद से जो भी इनको आप यूँ कह सकते हैं जो भी इनके पास इनकम था वो अपना घर में ही लगा दिए, यानी कि रोज़ी रोटी वगैरह चलाने में ही लगा दिए। और उसके बाद से ये अपने घर के नेम प्लेट की जगह डायरेक्टर जनरल सैयद अजीज़ अहमद लिखवाने के बजाय क्या लिखवाए थे, सिर्फ अजीज़ अहमद लिखवाए थे। तो इस वजह से लोग यहाँ तक ये भी भूल गए कि ये सैयदज़ादे भी हैं, ठीक है। मतलब कि एक होता है ना कि सैयद अजीज़ अहमद लिखवाया जाए तो सैयद अजीज़ अहमद या फिर डायरेक्टर जनरल सैयद अजीज़ अहमद लिखवाने के बजाय ये सिर्फ अपने घर के नेम प्लेट पर क्या लिखवाए थे, अजीज़ अहमद। तो लोग यहाँ तक ये भी भूल गए कि ये सैयदज़ादे भी हैं, ठीक है ना। तो भूलने का ये भी कारण था। और उसके बाद से ये कोई दूसरा नौकरी भी नहीं किए डायरेक्टर जनरल के पोस्ट से उतरने के बाद, क्योंकि इनको जो है ना डायरेक्टर जनरल के पोस्ट से हटने के बाद कोई दूसरा काम करने में मन नहीं लगता था, मतलब वो दूसरा काम इनके लिए छोटा लगता था, क्योंकि डायरेक्टर जनरल के बाद अब ये जो भी काम करते वो छोटा ही काम होता, ठीक है। हालांकि ऐसा नहीं सोचना चाहिए, लेकिन सैयद अजीज़ अहमद क्योंकि इनका एक तरह से आप यूँ कह सकते हैं इनका सोच भी उस वक्त सही था, और वैसे भी ये बूढ़े भी हो चुके थे तो अब कौन सा इनसे काम होगा, ठीक है। अब इनकी बेटे की बारी थी, लेकिन बेटा का क्या कहना अभी मैं आप लोगों को बताऊंगी। बेटे का तो सलूक देखकर आप लोग हैरान ही रह जाएंगे। सैयद अजीज़ अहमद इसी चीज़ को सोच रहे थे और उसके बाद से जब ये अपने घर के अंदर गए टीवी देखने के लिए तो वो देखे कि उनका जो नवासा है वो टीवी देख रहा था, और टीवी पर क्या देख रहा था तो लो ऑन इंटरनेट नाम का प्रोग्राम देख रहा था। लो ऑन इंटरनेट जिस तरह छोटा भीम होता है, डोरेमोन होता है, ठीक है, क्या बोला जाता है, लिटिल सिंघम, ठीक है, उसी तरीके से यहाँ पर लो ऑन इंटरनेट नाम का भी प्रोग्राम उस वक्त दिया करता था। तो डायरेक्टर जनरल सैयद अजीज़ अहमद का जो नवासा था, नवासा कहते हैं बेटी के बेटे को, ठीक है, तो वो लो ऑन इंटरनेट देख रहा था। तो जब सैयद अजीज़ अहमद गए टीवी देखने के लिए और जाकर बैठे, तो ऐसा होता है ना, रिस्पेक्ट दिया जाता है कि लीजिए आप देख लीजिए, मतलब अपने नाना को बोलता कि लीजिए आप देख लीजिए, आप आए हैं टीवी देखने के लिए। तो ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। नवासा उनका बैठ कर लो ऑन इंटरनेट टीवी देख रहा था और टीवी देख ही रहा था। नाना आए हैं, बैठे हैं, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, ठीक है। देखिए घर के बच्चे भी जो है ना इनका रिस्पेक्ट नहीं कर रहे थे, घर में इनका कोई भी रिस्पेक्ट नहीं कर रहा था। मतलब बाहर वाले तो दूर की बात है, घर के जो अपने रिश्तेदार हैं, घर के जो अपने मतलब अपने लोग हैं, वो इनका खुद रिस्पेक्ट नहीं कर रहे थे, और यहाँ तक कि बच्चे भी। तो उनका जो नवासा था वो लो ऑन इंटरनेट देखते ही जा रहा था, देखते ही जा रहा था, और सैयद अजीज़ अहमद बैठकर इंतज़ार कर रहे थे कि कब ये प्रोग्राम ख़त्म हो, कब प्रोग्राम ख़त्म हो। इंतज़ार कर रहे थे कि अब होगा, अब होगा, अब होगा, ठीक है। इंतज़ार करते करते जो है ना सैयद अजीज़ अहमद की आंख लग गई, और जस्ट 5 मिनट के बाद, यानी कि थोड़ी सी झपकी लेने के बाद जब उनकी आंख खुली तो क्या देखते हैं कि टीवी पर एकदम आग लगा हुआ है। मतलब प्रोग्राम कोई चल रहा था जिस पर दिखा रहा था कि आग लगा हुआ है, एकदम शोले जो है ना ऊपर ऊपर तक जा रहे हैं। तो देखकर ये चौंक गए, घबरा गए सैयद अजीज़ अहमद, और अपने नवासे, जो उनका नवासा बैठा था, वो उससे पूछे कि ये क्या है। तो उनका नवासा जो है ना इस तरह गुस्सा होकर देखा और उसके बाद से मुंह बनाकर और रिमोट फेंक कर और चल दिया। अब यहाँ पर सैयद अजीज़ अहमद चौंके हुए थे, ये क्या हुआ, मतलब कि यहाँ पर सैयद अजीज़ अहमद की कोई रिस्पेक्ट नहीं दिखाई गई है, मतलब कि कोई रिस्पेक्ट नहीं है इनके अपने घर में भी। यही बताया जा रहा है कि नवासा जब ये चौंक गए, घबरा गए और पूछे कि ये क्या हो रहा है, तो उनका नवासा एकदम चुपचाप इस तरह गुस्सा होकर देखा और बिना कुछ बोले रिमोट फेंका और चल दिया। अब जो है ना सैयद अजीज़ अहमद कुछ देर वहाँ पर बैठ कर सोचे और उसके बाद से बाहर निकल गए, मतलब टीवी नहीं देखे, बाहर निकल गए। और जब ये बाहर चले गए तो फिर क्या देखते हैं कि उनका नवासा फिर से वापस कमरे के अंदर आ गया और बैठकर टीवी देखने लगा। मतलब कि इनके घर वाले जो है ना, घर के जितने भी लोग थे, छोटे से लेकर बड़े, सभी लोग जो है ना इनसे एक तरह से घृणा टाइप का कर रहे थे, ठीक है, मतलब कि बेकार का आदमी इनको समझ रहे थे। बीवी और इनके बच्चों का भी वही हाल था। बीवी कहती, मतलब चाय पकड़ाते हुए, चाय का कप पकड़ाते हुए कहती कि आप कोई काम क्यों नहीं ढूंढ लेते हैं, कब तक ये डायरेक्टरी की लाश अपने कंधों पर लेकर घूमते फिरेंगे, कोई काम ढूंढ लीजिए और काम कीजिए। आपकी तबीयत बार बार ख़राब हो जा रही है क्योंकि पहले आप काम करते थे, रेस में थे, और अभी आप काम करना बंद कर दिए हैं, इसी वजह से आपकी तबीयत ख़राब हो जा रही है।
ठीक है। तो डायरेक्टर जनरल सैयद अजीज़ अहमद वही बात बोलते हैं कि देखो मैं समझ गया हूँ कि तुम क्या कहना चाहती हो, तुम यही कहना चाहती हो कि मैं दूसरा कोई काम ढूंढ लूँ, लेकिन डायरेक्टर जनरल के पोस्ट से हटने के बाद कोई भी काम हमारे लिए छोटा होगा, लोग क्या कहेंगे, ज़रा तुम ही बताओ, ठीक है। तो वही उनकी बीवी कहती है तो ठीक है, कब तक ढोते रहेंगे डायरेक्टरी की लाश अपने कंधों पर, ठीक है। और उसके बाद से इनका बेटा भी आ जाता है, कहता है कि सही बात है, बाप का काम क्या होता है, खिला पिलाकर बच्चों को पालन पोषण करना, और ये घर पर बैठे हुए हैं। सोचिए, देखिए बेटा को बोलने का अंदाज़ देखिए, बाप को बेटा कैसे बोल रहा है कि सही बात है माँ, बाप का काम होता है अपने बच्चों को खिला पिलाकर पालन पोषण करना, और यहाँ पर ये बैठे हुए हैं, कोई काम ढूंढ लेना चाहिए। आप इतना शरीफ हुआ करते हैं और मतलब कि आप घूस वगैरह नहीं लेते थे, डायरेक्टर जनरल के पोस्ट पर थे, तो क्या हुआ, उससे कोई फ़ायदा हुआ? कोई फ़ायदा नहीं हुआ, ठीक है। मतलब कि वही उनका बेटा पूछता है कि आप इतना शरीफ हुआ करते थे, कोई घूस घास वगैरह नहीं लिया करते थे, ईमानदारी से काम करते थे, तो कोई फ़ायदा हुआ? तो उनकी जो बीवी थी वो कही कि नहीं, एकदम ज़ीरो, कुछ फ़ायदा हुआ? तो उसकी बीवी मजाक उड़ाते हुए बोली ज़ीरो, ठीक है। मतलब कि जब उनका बेटा पूछा कि इससे क्या फ़ायदा हुआ, कुछ फ़ायदा हुआ, क्या फ़ायदा हुआ इससे, बताइए आपकी ईमानदारी का क्या फ़ायदा हुआ? तो उसकी मतलब सैयद अजीज़ अहमद की जो बीवी है वो बोलती है ज़ीरो, मजाक उड़ाते हुए ज़ीरो, ठीक है। तो वहाँ पर अपने आप को सैयद अजीज़ अहमद बहुत ही नीचा फील करते हैं, ठीक है, एकदम बेकार, मतलब बिहेवियर से दिख जाता है ना कि लोग आपको बेकार समझ रहे हैं, ठीक है। तो जब लग जाए कि लोग आपको बेकार समझ रहे हैं तो उस वक्त वहाँ से हट ही जाना अच्छा होता है, ठीक है। तो सैयद अजीज़ अहमद जो है ना, ये बात सुनकर चाय का कप, मतलब उस चाय का जो कप था उसमें आधा चाय पिए थे और चाय का कप वहीं पर छोड़कर और बाहर निकल आए, ठीक है। वही सोच रहे थे, देखो मैं जब ओहदे पर था तो मेरी रिस्पेक्ट थी, अब मेरी उम्र धीरे धीरे ढल रही है और उसके मतलब ढल ही गई है, आप यूँ कह सकते हैं कि, और मैं कोई पोस्ट पर नहीं हूँ, तो घर वाले भी जो है ना, यहाँ तक कि जो अपनी बीवी है वो भी हमारी मजबूरियों को नहीं समझ रही है, ठीक है। घर वाले भी हमारा मजाक उड़ा रहे हैं और तुच्छ बेकार समझ रहे हैं, ठीक है। और यही चीज़ सोच रहे थे सैयद अजीज़ अहमद की सही बात है, आदमी को किसी पोस्ट पर, मतलब इस दुनिया में जितने भी लोग हैं अपने फ़ायदे के लिए सोच रहे हैं, मतलब किसी से किसी का फ़ायदा होता है तभी उसके साथ रहते हैं, ठीक है। आप किसी चीज़ के लायक हो तभी लोग आपके साथ रहेंगे, ठीक है। यानी कि लोगों को आपके पोस्ट से प्यार होता है, आपसे प्यार नहीं होता, ठीक है। तो यही चीज़ सोच रहे थे। और अब और फिर पीछे मुड़कर देखे तो उनका घर दिखाई दिया जो कि छोटा सा, एकदम छोटा घर। वो यही सोच रहे थे कि देखो मैं कितना छोटा घर में रहता हूँ। ये अपने आप में बहुत अकेलापन फील कर रहे थे और मतलब एक तरह से बेकार समझा नहीं जाता है कि सच में मैं बहुत ही बेकार किस्म का आदमी हूँ, उस तरह अपने आप को तुच्छ टाइप का समझने लगे थे, ठीक है। उसके बाद से क्या हुआ, इसी तरीके से इनके साथ होता था हमेशा।
एक दिन क्या हुआ था कि सैयद अज़ीज़ अहमद अपने किसी रिश्तेदार की शादी में गए थे, तो वहाँ पर जब गए तो कोई भी इनसे जो है ना सलाम आदाब नहीं कर रहा था, लोग इनको पूरी तरीके से भूल चुके थे, ठीक है, सलाम आदाब भी नहीं हो रहा था इनसे, ठीक है। कोई एक उसी में एक इंसान था, कोई एक शख्स था जो कि इनसे बोला कि तब अज़ीज़ अहमद आज आप कल कहाँ रह रहे हैं, ठीक है। तो इनको समझ में आ गया कि वो क्या पूछना चाहता है, कहाँ रह रहे हैं यानी कि कौन से पोस्ट पर काम कर रहे हैं, ठीक है ना। उसके पूछने का मतलब यही था कि आजकल क्या चल रहा है, कहाँ रह रहे हैं। तो सैयद अज़ीज़ अहमद बोलते हैं कहाँ रह रहा हूँ, यहीं रह रहा हूँ, ठीक है। मतलब कि वो जो शख्स पूछ रहा था इनसे, उसके पूछने का मतलब ये था कि आप कौन से पोस्ट पर काम कर रहे हैं, यानी कि लोगों को आपको पोस्ट से मोहब्बत होता है। जो शेक हैंड किया जाता है ना, कि हाथ मिलाया जाता है, समझिए कि वो आपसे हाथ नहीं मिलाया जा रहा है, आपके पोस्ट से हाथ मिलाया जा रहा है, आप किस ओहदे पर हैं उससे हाथ मिलाया जा रहा है, ठीक है। तो यही चीज़ ये सोच रहे होते हैं। तब तक सैयद अज़ीज़ अहमद का पुराना दोस्त एक रहते हैं रवि रंजन, ठीक है। रवि रंजन से मुलाकात हो जाती है। तो सैयद अज़ीज़ अहमद अपने दोस्त रवि रंजन से कुछ बातें करते हैं और वापस अपने घर चले आते हैं, ठीक है। ये सारी बात जो होती है ना, घर में उल्टे सीधे जो मामले हुआ करते थे, घर के छोटे बड़े कोई भी रिस्पेक्ट नहीं दे रहा था इनको, तो ये सारा चीज़ अपने दिमाग में सोच रहे थे, पूरा बहुत सोचे थे, बहुत सोचे थे, ठीक है। और इनकी तबीयत भी ख़राब हो गई थी। जब डॉक्टर के पास लेकर इनके घर वाले गए तो डॉक्टर जो है ना वो ECG वगैरह किया और बोला कि आप कोई नशा तो नहीं ना करते हैं। तो सैयद अज़ीज़ अहमद बोले नहीं बिल्कुल नहीं, सिर्फ सिगरेट पी लेता हूँ, <laughs> ठीक है। तो डॉक्टर बोला कि अच्छा सिगरेट पीते हैं, ज़रा दिखाइए तो सिगरेट। तो सैयद अज़ीज़ अहमद निकाल कर सिगरेट का डब्बा जो होता है ना, पूरा का पूरा डब्बा डॉक्टर को दिए, देखिए ये है सिगरेट, लीजिए। तो डॉक्टर लिया और उसके बाद से फेंक दिया, बोला कि आज से आपका सिगरेट पीना बंद, कोई भी नशा नहीं करना है, ठीक है। और पूरा सिगरेट का डब्बा फेंक दिया डॉक्टर। अब उसके बाद से सैयद अज़ीज़ अहमद का एक पुराना दोस्त था सिगरेट, वो उनसे मतलब आप यूँ कह सकते हैं उसका साथ छूट गया, ठीक है। मतलब कि उसको उस पर तो बैन लग गया कि उसको पीना नहीं है, सिगरेट नहीं पीना है। वो बोल रहे थे कि मैं सिर्फ रात को जब लिखता हूँ तो सिगरेट मुंह में रखकर और लिखा करता हूँ। तो डॉक्टर बोलता है कि नहीं, अब आज से आपको सिगरेट पीना ही नहीं है, बंद तो बंद, ठीक है। तो सिगरेट की मनाही हो जाती है, इनका सिगरेट पीना भी बंद हो जाता है, ठीक है। उसके बाद से अब ये रात को जब लिखने बैठते हैं तो अकेलापन इनको महसूस होता है। सिगरेट होता था तो मुंह में उंगली में दबाए रखते थे और लिखा करते थे, तो एक तरह से आदत सी बन गई थी। अब इनको अकेलापन महसूस हो रहा था क्योंकि घर परिवार के अलग से टेंशन, समाज का अलग ही टेंशन था, और उसके बाद से खुद के बीमारी का भी टेंशन और प्लस मतलब आप यूँ कह सकते हैं कि जो लोग इनको रिस्पेक्ट नहीं दिया करते थे, यहाँ तक कि घर वाले भी इनको बेकारी समझते थे, इस चीज़ का बहुत ज़्यादा टेंशन था। तो सारी बात इनको याद आने लगी, अकेलापन महसूस हो रहा था। तो फिर ये अपने एक पुराने साथी ट्रांजिस्टर की याद आ गई इनको, ठीक है। मतलब कि इनका एक ट्रांजिस्टर था जिस पर Bhule bisre geet नाम का ये प्रोग्राम सुना करते थे। तो वही ट्रांजिस्टर को ये ढूंढने लगे, ड्रॉल खोलकर चारों तरफ मतलब सामान हटा हटा कर ये देखने लगे, रूम में ढूंढने लगे। ढप ढप की आवाज़ सुनाई दी तो इनकी बीवी जग गई, रात को सोई हुई थी। तो वो बोली कि क्या कर रहे हैं आप, क्या ढूंढ रहे हैं आप? तो सैयद अज़ीज़ अहमद बोलते हैं वो मैं एक अपना ट्रांजिस्टर ढूंढ रहा हूँ, ठीक है। तो उनकी बीवी बोली कि जितने भी कबाड़ अबाड़ कबाड़ जो भी सामान है ना वो स्टोर रूम में रखा जाता है, ठीक है। तो जब उनकी बीवी बताई कि स्टोर रूम में रखा जाता है सारा अबाड़ कबाड़, तो <laughs> सैयद अज़ीज़ अहमद क्या किए, गए लाइट लेकर स्टोर रूम में ढूंढने के लिए। देखिए उतनी रात को इनको अब अकेलापन महसूस हो रहा था। अब अपने दिल का बोझ हल्का करने के लिए जो भी इनके दिमाग पर प्रेशर था, ठीक है, हर चीज़ को लेकर, अब उसको कम करने के लिए, अपने अकेलापन को दूर करने के लिए इनको ट्रांजिस्टर की ज़रूरत थी, क्योंकि उस वक्त उनका कोई सहारा नहीं था जिसे अपने दुख दर्द और परेशानियों को ये बांट सके। इनकी अपनी बीवी भी इनके साथ नहीं थी, ठीक है। तो इनको अपने पुराने ट्रांजिस्टर की बहुत ज़्यादा याद आ रही थी। तो जब इनकी बीवी बताई कि जितना भी कबाड़ होता है वो स्टोर रूम में रखा जाता है, तो लाइट लिए और स्टोर रूम में चले गए ढूंढने के लिए। स्टोर रूम में जाकर उसमें झोल वगैरह लगा हुआ था, उसी में जाकर दरवाज़ा खोल कर लाइट से लाइट जला जला कर ढूंढ रहे थे, तो ट्रांजिस्टर उनको मिल गया। और उसी रात को वो ट्रांजिस्टर ऑन करके और Bhule bisre geet नाम का प्रोग्राम सुनने लगे, जिस पर Bhule bisre geet यानी कि गाना सुनाया जा रहा था, ठीक है। और ये जो Bhule bisre geet नाम का प्रोग्राम है सुबह 7:30 बजे तक चलता था, यानी कि 7:30 बजे जाकर ये प्रोग्राम बंद हो जाता था, ठीक है। तो ये रात को सुनने लगे, एक तरह से खुशी महसूस हो रही थी कि इनको ट्रांजिस्टर मिल गया, यानी कि अपना पुराना साथी मिल गया, ठीक है। और उसके बाद से सुबह हुई तो इनकी बीवी देखी कि सैयद अज़ीज़ अहमद यानी कि उनके हस्बैंड, उनके शौहर नहीं है रूम में। तो चारों तरफ ढूंढा गया, नहीं मिले, सैयद अज़ीज़ अहमद कहीं पर भी नहीं दिखाई दिए। तो फिर इनकी बीवी को याद आया कि रात को ट्रांजिस्टर ढूंढ रहे थे और मैंने बताया कि सारा कबाड़ स्टोर रूम में रखा जाता है, तो शायद वहीं पर गए होंगे। तो जाकर स्टोर रूम का दरवाज़ा खोल कर देखा गया तो सैयद अज़ीज़ अहमद उसी स्टोर रूम में मिले ट्रांजिस्टर के साथ, और उनके चेहरे पर फातहाना चमक थी, ठीक है। और सुबह 7:30 बज चुका था, Bhule bisre geet नाम का प्रोग्राम ख़त्म हो चुका था और उसके साथ साथ सैयद अज़ीज़ अहमद का इंतकाल हो गया था, यानी कि उनकी मौत हो गई थी। उनके चेहरे पर एक तरह से फातहाना चमक थी, ट्रांजिस्टर मिलने की खुशी थी, ठीक है, चमक दिखाई दे रही थी, ठीक है। और एक तरह से वो अकेलापन के साथ उनकी मौत हुई थी। और इस चीज़ को मतलब उनकी खुशी थी कि चलो मेरा ट्रांजिस्टर मिल गया। Bhule bisre geet नाम का प्रोग्राम सुनते हुए जब 7:30 बजे तो उसी वक्त उनकी मौत हो गई, प्रोग्राम ख़त्म होने के साथ साथ।
ठीक है। और यहीं पर इस कहानी का दी एंड हो जाता है। I hope आप लोगों को पूरी कहानी समझ में आई होगी। कैसा लगा कहानी कमेंट बॉक्स में लिख कर ज़रूर बताइएगा। और वीडियो को लाइक अभी तक आप लोग नहीं किए हैं तो लाइक तो फटाफट कर देना है। देखिए आप लोग लाइक शेयर में बहुत ही ज़्यादा कमी कर रहे हैं, आप लोग लाइक शेयर करें ताकि हमारे अंदर भी मोटिवेशन जगे, ठीक है। हम और हमारे पूरी टीम के अंदर जो मोटिवेशन आता है आप लोगों के लाइक शेयर कमेंट वगैरह से ही आता है। तो जितना ज़्यादा हो सके आप लोग लाइक शेयर करें, ठीक है। और वीडियो को अभी तक आप लोग शेयर वगैरह नहीं किए हैं तो चारों तरफ शेयर कर दें। और चैनल पर अगर आप लोग नए नए आए हुए हैं, हमारे वीडियोज़ को पहली बार देख रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ऑन कर लेना है ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो तो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। तो फाइनली यहाँ पर चैप्टर नंबर 9 तो कंप्लीट हो गया। और इस चैप्टर से हमें सीख क्या मिलती है? इस चैप्टर से हमें यही सीख मिलती है कि जब तक आप किसी पोस्ट पर हैं, किसी चीज़ के लायक हैं, किसी ओहदे पर हैं और लोगों को आपसे फ़ायदा है, काम है, तब तक लोग आपके साथ रहेंगे, आपको रिस्पेक्ट देंगे, आपसे प्यारी प्यारी मीठी मीठी बातें करेंगे, आपको बुलाएंगे, खिलाएंगे पिलाएंगे, आपके साथ रहेंगे। लेकिन जब आप किसी चीज़ के लायक नहीं रहेंगे, जब आप किसी भी पोस्ट पर नहीं रहेंगे, लोगों को आपसे काम नहीं रहेगा, कोई फ़ायदा नहीं होगा, तब लोग वहीं पर आपका साथ छोड़ कर चले जाएंगे, आपका साथ नहीं देंगे, आपको वो रिस्पेक्ट नहीं मिलेगा, ठीक है। आपके बुरे वक्त में सिर्फ आप अकेले रह जाएंगे। और बहुत ही कम ऐसे लोग होते हैं जो बुरे वक्त में इंसान का साथ देते हैं, और ऐसे लोग बहुत ही ज़्यादा ख़ास होते हैं जो बुरे वक्त में, कमज़ोर समय में आपका साथ देते हैं। और ऐसे लोगों को कभी नहीं छोड़ना चाहिए, क्योंकि रियल में आपसे प्यार करने वाले ऐसे ही लोग होते हैं। लेकिन वैसे लोग जो कि आपके बुरे वक्त में भी छोड़ कर चले जाते हैं, वो सिर्फ खुदगर्ज होते हैं, सेल्फिश होते हैं, और आजकल ऐसा ही सबसे ज़्यादा होता है। तो पहले इस कहानी से आप लोग सीखिए कुछ, ज़िंदगी में कुछ बनिए, ठीक है, पोस्ट हासिल कीजिए, ठीक है। और इस तरह के लोग जो आपसे रियल में मोहब्बत करते हैं, प्यार करते हैं, आपके बुरे वक्त में भी आपका साथ देते हैं, उसको ज़िंदगी में कभी छोड़ने की गुस्ताखी मत कीजिएगा, ठीक है। तो फाइनली ये चैप्टर यहाँ पर कंप्लीट हो जाता है। और अगर आप लोग यहाँ तक स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, ले लीजिए फटाफट स्क्रीनशॉट। तो चलिए आज के इस वीडियो को हम लोग यहीं पर एंड करते हैं। इसी के साथ मैं आप सभी लोगों से विदा लेती हूँ। I hope आप लोग वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर दिए होंगे। चैनल पर अगर आप लोग नए नए आए हुए हैं, हमारे वीडियोस को पहली बार देख रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ऑन कर लीजिएगा ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो तो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। फिर मिलेंगे हम लोग अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।